इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए Welcome to BB News केंदर सरकार के एक फैसले से दुरलब बिमारी स्पाइनल मस्कूलर एटोफरी इस से पिडित पांच महिने की बच्ची की सलामती की उम्मीदे अब बढ़ चुकी है दरसल सरकार ने मासूम की दवाईयो पर 6 करोड रुपे का आयाज शुल्क और GST माफ कर दिया है महराष्टर के पुर्व मुख्यमंत्वी देवेंदर फड़नविस ने मंगलवार को ये जानकारी साजा की है और इस मासूम बच्ची का नाम है तीरा जिसका मुंबई के SRCC अस्पताल में इलाज चल रहा है आपको बता दे कि इस बिमारी का इलाज तो है लेकिन वो इतना महंगा है कि इलाज कराना हर किसी के बस की बात नहीं है इसके इलाज के लिए लगने वाले इंजेक्शन की कीमत करीब सोला करोड रुपे है तीरा के पेरेंट्स प्रियंका और मिहिर कामत ने सोशल मीडिया पर अपनी परेशानी साजा की और मिहिर कामत ने बताया कि इसकी कारगर दवा जोल गेंसमा आयात की जाती है और इसकी कीमत करीब सोलाक करोड रुपे हैं इस पर करीब छे करोड रुपे टैक्स अलग से देना पड़ता है और इस तरह की इसकी कीमत करीब बाइस करोड रुपे हो जाती है लेकिन महराष्टर के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फड़नविस की चिठी पर पीम नरेंद्र मोधी ने टैक्स को माफ कर दिया है और डॉक्तरों का मानना है कि इंजेक्शन नहीं लगने पर बच्ची बे मुश्किल 13 महिने और जिन्दा रहती परिवार बच्ची की हालत का डेली अपडेट इंस्टाग्राम पर पोस्ट करता है और सोशल मीडिया पर अब सरकार के फैसले की तारीफ हो रही है तीरा के परिवार के लिए इंजेक्शन का इंतजाम करना आसान नहीं था तीरा के पिता मिहीर आईटी कमपनी में जॉब करते हैं तकनीक और सोशल मीडिया पर अच्छी पकड़ होने की वज़े से उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पेज बना कर क्राउड फंडिंग की अपिल की और इससे गजब का रिस्पॉंस मिला और सोला करोड की रकम आपको बता दी कि इस पांच महीने की बच्ची के पिता मिहिर कामत ने बताया है कि जन्म के समय उसकी आवास बहूत ही तेज थी और पैदा होने के बाद जब बच्ची रोई तो वेटिंग रूम तक आवास गई इसका दिमाग काफी तेज है और जन्म के समय वो आम की तुलना से कुछ लंबी भी थी तीर की तरह लंबी होने के कारण उसका नाम तीरा रखा गया है तो दोस्तों इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही वीडियो को लाइक करे और जादा से जादा शेयर करे और इसी तरह की खबरे पाने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थांक यू